जिस देश में महिला सशक्तिकरण की बात होती हो, जिस देश में महिला सम्मान की बात होती है, उसी देश में आज एक महिलाओं के साथ ऐसा शर्मसार कर देने वाला व्यवहार किया गया है। आपको बताते चलें, आजमगढ़ का एक मामला है जहां पर प्रबंधक ने एक बच्ची को काफ़ी बेरहमी से उसके झोटे और बाल को पकड़ करके पिटाई कर दी है। मैटर क्या है, पूरा मैटर आपको विस्तार। बच्ची को काफ़ी दिनों से प्रबंधक जो है परेशान करता था, उसे अपने कमरे में बुलाता था और उसका वो विरोध करती थी तो उसके बाद से उसके साथ जो है मारपीट का मामला सामने आया। दरअसल मामला ये है कि काफ़ी दिनों से जो है प्रबंधक उस बच्ची को अपने बंद कमरे में बुलाता था। उसके बाद से जब वो नहीं जाती थी या वहाँ जाने के बाद कुछ लोगों को बताती थी तो या उसका विरोध करती थी, तब उसे जो है सीनियर बच्चों से पिटवाए जाने का मामला जो है सामने आया है। वहीं पर बच्ची का आरोप है कि प्रबंधक ने उसे बेरहमी से झोटा पकड़कर मारा है और इस वीडियो में आप देख सकते हैं किस तरह से जो है इसमें जो है हाथापाई हो रहा है, उस बच्ची का झोटा पकड़ा हुआ प्रबंधक है। इन तमाम चीज़ों को देखने के बाद से जो है पुलिस प्रशासन के पास उसके माँ बाप जाते हैं और बच्ची भी जाती है तहरीर लेकर के, लेकिन पुलिस प्रशासन भी कुछ नहीं करती है और नहीं तो उसे जो है उस प्रबंधक के सामने जो है झुकने के लिए मजबूर कर देती है। मजबूर करने के बाद से उससे जो है प्रबंधक से फिर पुनः जो है क्षमा माफ़ी मंगवाती है। माफ़ी मंगवाने के बाद से पुलिस प्रशासन भी कहती है अब आप लोग यहाँ से जा सकते हो। उसके बाद से यह सब जो है मैटर काफ़ी जो है गंभीर रूप लेता गया, जिसके कारण बच्ची और उसकी माँ पहुँच गई एसपी के पास। एसपी ने इस चीज़ों को अच्छी तरह से बारीकियों से देखा। बारीकियों से देखने के बाद से जो है उन पर कार्रवाई करने के लिए त्वरित जो है कदम उठाया और वहीं पर प्रबंधक को तुरंत जो है पुलिस प्रशासन ने अपने कब्जे में ले लिया और जांच में बैठा दिए गए। सवाल तो बनता है ये आखिरकार यदि बच्ची निर्दोष थी, इस बात को पुलिस प्रशासन जानती थी, फिर भी उसे जो है पुलिस प्रशासन ने प्रबंधक के सामने झुकाने की कोशिश की ताकि मैटर जो है यहीं पर शांत हो जाए। लेकिन माँ और बेटी काफ़ी जो है मुश्किलों का सामना करने के बाद से जो है एसपी के पास पहुंच गई, जहां पर उनकी तहरीर को पूरी तरह से एसपी ने गहनता के साथ स्वीकार किया। स्वीकार करने के बाद पुलिस प्रशासन को फिर पुनः जो है आज्ञा दी। आज्ञा देने के बाद से वह जो है डांट फटकार लगाने के बाद से जाते हैं, प्रबंधक को गिरफ्तार करते हैं। गिरफ्तार करने के बाद से पुलिस प्रशासन महकमे में जो भी है वो सब जो है प्रबंधक को पूछताछ के लिए बैठा देती है। वहीं पर एसपी ने इन तमाम चीज़ों को देखते हुए महिला सशक्तिकरण की बात कही। आपको बताते चलें कि तरह से उस बच्ची की सुनवाई हो गई पूरी और जो है प्रबंधक इस समय जेल में है, उनके साथ पूछताछ की हो जा रही है।